नमस्कार दोस्तों, मैं अंकित Digital shiksha पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की क्लास में हम चर्चा करेंगे भाषा शिक्षण के सिद्धांत के ऊपर। यह क्लास बेहद ही महत्वपूर्ण है, क्लास को पूरा देखिएगा। यदि क्लास पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो सबसे पहले हम चर्चा करते हैं अभिप्रेरणा एवं रुचि का सिद्धांत। तो भैया समझते हैं कि भैया अभिप्रेरणा एवं रुचि का सिद्धांत होता क्या है। देखिएगा, अगर आप कोई, आप एक शिक्षक हैं, समझिएगा, अगर आप शिक्षक हैं और आप किसी विषय वस्तु को पढ़ा रहे हैं और बालक यदि नहीं लेता उस विषय वस्तु के प्रति रुचि, तो आप वह सरल से सरल विषय वस्तु को भी बालक को नहीं समझा पाएंगे, क्योंकि बालक नहीं है उस विषय वस्तु में रुचि। तो शिक्षक का कार्य क्या होता है, कहते हैं उस विषय वस्तु, यह जो विषय वस्तु है इसके प्रति रुचि उत्पन्न करना ही शिक्षक का कार्य होता है। अगर आपने विषय वस्तु के प्रति, इस विषय वस्तु के प्रति अगर रुचि उत्पन्न कर दी तो यह विषय कितना भी कठिन क्यों ना हो या पाठ कितना भी कठिन ना क्यों ना हो, बालक इसे सुगमता से सीख लेगा, बड़ी सरलता से सीख लेगा। अगर नहीं है बालक में रुचि तो वह सरल से सरल पाठ को भी, सरल से सरल विषय को भी वह नहीं सीख पाएगा, आप उसे सिखा ही नहीं सकते। तो बालक में सबसे पहले हम रुचि उत्पन्न कैसे करेंगे, तो बालक की आवश्यकताओं के अनुरूप, बालक की आवश्यकता क्या है हमें यह समझना होगा, हमें यह जानना होगा। इसके लिए हमें बालक का अध्ययन करना होगा। तो यह रुचि का सिद्धांत क्या कहता है, कहते हैं अभिप्रेरणा एवं रुचि का सिद्धांत कहता है कि इस सिद्धांत के अनुसार भाषा तथा उसकी पाठ्य सामग्री के प्रति रुचि उत्पन्न करना ही आवश्यक होता है। अभी हमने बताया भैया क्यों आवश्यक होता है। कहते हैं शिक्षण प्रणालियों का चुनाव बच्चों की रुचि एवं आवश्यकताओं के अनुरूप होना चाहिए। अगर बालक की आवश्यकता के अनुरूप शिक्षण प्रणालियां नहीं होंगी तो बालक उसमें रुचि नहीं लेगा। सबसे पहले हमें किसी पाठ्य पुस्तक को पढ़ाने के लिए, पाठ्य वस्तु को पढ़ाने के लिए, सॉरी विषय को पढ़ाने के लिए हमें बालक में रुचि उत्पन्न करना अत्यंत ही आवश्यक होता है। ठीक है, देखिएगा, यदि क्लास अगर आपको समझने में कोई परेशानी आए तो कमेंट करके अवश्य बताएं, और हाँ, क्लास पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अब आइए चर्चा करते हैं क्रियाशीलता का सिद्धांत। देखिए, क्रियाशीलता का सिद्धांत अगर हम कहना चाहें तो कहेंगे भैया लर्निंग बाय डूइंग। आपने सुना होगा लर्निंग बाय डूइंग, यानी कि क्रियाशीलता का सिद्धांत। क्रियाशीलता का सिद्धांत होता क्या है तो समझते हैं। देखिए, अगर आपने किसी बालक को थ्योरी पढ़ाई, आपने किसी सिद्धांत को पूर्ण करने से पहले, आपने प्रयोग करने से पहले उसे थ्योरी पढ़ाई। अब देखिए, बालक संपूर्ण चीज़ें इस थ्योरी के जरिए नहीं समझ पाएगा, इस थ्योरी के जरिए संपूर्ण चीज़ें नहीं समझ पाएगा। आपको पता कैसे पड़ेगा कि बालक ने वह चीज़ें सीखी कि नहीं? कहते हैं आप उससे करवाएंगे प्रयोगशाला में जाके प्रयोग। प्रयोगशाला में जब आप प्रयोग करवाएंगे तो बालक खुद क्रियाशील होगा। जब बालक क्रियाशील होगा तो बालक अच्छे से समझेगा उस चीज़ को, प्रयोग के द्वारा उस चीज़ को समझेगा। आपको भी पता चलेगा कि भैया बालक ने सीखा कितना है। तो कहेंगे अगर आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाए, बताइए कि बालक का स्थायी ज्ञान कैसे होता है, कहेंगे लर्निंग बाय डूइंग, यानी क्रियाशीलता के सिद्धांत की सहायता से हम बालक में स्थायी ज्ञान का निर्माण करते हैं।
क्रियाशीलता की सहायता से बालक में अवलोकनात्मक अवलोकनात्मक एक नजरिया पैदा होता है। कहते हैं बालक आलोचनात्मक चिंतन भी विकसित करता है क्रियाशीलता की सहायता से। कहते हैं लर्निंग बाय डूइंग, बालक इतना महत्वपूर्ण है कि आप लर्निंग बाय डूइंग से के की सहायता से बालक में एक स्थायी ज्ञान का निर्माण करते हैं। अब देखिए इसमें लिखा क्या है उसको समझ लेते हैं पहले, ठीक है। कहते हैं इस सिद्धांत के अनुसार बालक को करके सीखने में जो आनंद का अनुभव होता है, प्रमुख शिक्षा शास्त्री फ्रॉबेल और मारिया मॉन्टेसरी ने इस सिद्धांत पर बल दिया। किस पे कहते हैं क्रियाशीलता के सिद्धांत पे बल दिया है कि भाषा शिक्षण के समय छात्रों को सतत क्रियाशील रहना आवश्यक होता है। अब देखिए भाषा शिक्षण के समय क्यों, अगर आप कोई भाषा शिक्षण करवा रहे हैं और बालक अगर उसमें क्रियाशील नहीं है, अगर बालक उसमें क्रियाशील नहीं है तो बालक वह भाषा शिक्षण को सीख ही नहीं पाएगा, क्योंकि आप तो अपना कार्य कर रहे हैं लेकिन बालक जो है वो निष्क्रिय रूप से है। तो दोनों तरफ से क्रियाशील रहना आवश्यक है। वहाँ पे आप भी क्रियाशील हों और वह बालक भी क्रियाशील हो तो अध्यापन का जो कार्य होगा वह बहुत ही रुचिपूर्ण होगा। कहते हैं आप जैसे भाषा आपका कोई पठन पाठ करवा रहे हैं भाषा का, तो आप बार बार उससे मौखिक प्रश्न पूछते रहना चाहिए जिससे बालक एक्टिव बना रहे आपकी वह सामग्री जो पठन पाठ करा रहे हैं उसके समय, ठीक है। आया समझ में? देखिए अब आगे चर, चर्चा करते हैं। हम कहते हैं भैया कि अभ्यास का सिद्धांत क्या होता है। तो कहीं कहीं आपने अभ्यास के सिद्धांत को लिखा देखा होगा, प्रेरणा का सिद्धांत यहाँ पे कहीं कहीं लिखा रहता है, पुनर्बलन का सिद्धांत। तो अभ्यास के सिद्धांत को हम प्रेरणा के सिद्धांत के नाम से भी जानते हैं और पुनर्बलन के सिद्धांत के भी नाम से जानते हैं। कहते हैं मनोवैज्ञानिकों ने यह सिद्ध किया कि बच्चे उन विषयों एवं क्रियाओं में अधिक रुचि लेते हैं। किन में कहते हैं अधिक रुचि लेते हैं, जिनमें उनके वास्तविक जीवन से संबंधित अतः शिक्षकों को पाठ पढ़ाते समय उसे छात्रों के जीवन से जोड़कर प्रयास करना चाहिए। कहते हैं अभ्यास का सिद्धांत। देखिए आप किसी भी चीज़ को बार बार दोहराएंगे, आप किसी भी चीज़ को बार बार दोहराएंगे तो आप जाहिर सी बात है आप में नीरसता का अनुभव होने लगेगा। तो वह तो बालक है उसमें भी नीरसता का अनुभव होने लगेगा। तो हमें करना क्या होता है अभ्यास के दौरान, कि अभ्यास के दौरान हमें करना होता है कि हम जिस चीज़ को करा रहे हैं वह बालक के वास्तविक जीवन से जोड़कर हमें सिखाना चाहिए, जिससे बालक वह पाठ में रुचि ले सके। जब भैया वह रुचि लेगा तो वह उस ज्ञान को बड़ी शीघ्रता से ग्रहण कर सकेगा। इतना याद रखिए। सबसे पहले इसका नाम हम अभ्यास के सिद्धांत को किस नाम से जानते हैं? आपने कहा भैया प्रेरणा, और किसके कहेंगे पुनर्वलन के नाम से जानते हैं, ठीक है। किसके कहते हैं अभ्यास के सिद्धांत को हम प्रेरणा और पुनर्वलन के नाम से भी जानते हैं। अगर आपको क्लास पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। कुछ महत्वपूर्ण सिद्धांतों को लेकर आए हैं हम, ठीक है।
अब देखिए चर्चा करते हैं हम किसके ऊपर, कहते हैं व्यक्तिगत भिन्नता का सिद्धांत। व्यक्तिगत भिन्नता का सिद्धांत अगर आपसे पूछा जाए कि बताइए व्यक्तिगत भिन्नता होती क्या है, कहते हैं कि भैया दुनिया में कोई भी दो बालक, कोई भी दो बालक दुनिया में एक जैसे नहीं होते, उनमें पाई जाती है भिन्नता, भले ही वह बौद्धिक रूप से हो, सामाजिक रूप से हो, आर्थिक रूप से हो, उनमें पाई जाती है क्या भिन्नता पाई जाती है। कहते हैं प्रत्येक बालक एक दूसरे से भिन्न होता है, कक्षा में छात्रों में व्यक्तिगत भिन्नता पाई जाती है, इसलिए व्यक्ति जो व्यक्तिगत भिन्नताओं को ध्यान में रखते हुए हमें भाषा शिक्षण कराना चाहिए। देखिए अगर हमें बालक की व्यक्तिगत भिन्नताओं के विषय में पता नहीं है तो बालक में हम रुचि जागृत नहीं कर सकते, हम बालक में उसे पठन कौशल करवा ही नहीं सकते, क्योंकि अगर वह रुचि नहीं लेगा तो हम उसे सिखा नहीं सकते। रुचि के लिए हमें क्या आवश्यक है, कहेंगे व्यक्तिगत भिन्नताओं को जानना कि बालक की आवश्यकता क्या है। सबसे पहले बालक की आवश्यकता क्या है, बालक को किस प्रकार से सीखने में आनंद की प्राप्ति होती है, किस प्रकार से सीखने में बालक बड़ी सरलता सुगमता से चीज़ें को सीख जाता है। अगर हमें इस चीज़ का ज्ञान है, बालक की जो कमियां हैं उन कमियों के विषय में हमें ज्ञान होना चाहिए। अगर हमें इन सब चीज़ों का पता है तो हम बालक को बड़ी आसानी से सिखा लेंगे। वही तो कहती है भिन्नता, कहते हैं व्यक्तिगत जो भिन्नता होती है बालक की प्रत्येक प्रकार की अलग-अलग कमियों, उसकी अलग-अलग विषयों, अलग-अलग चीज़ों के बारे में और अलग-अलग रुचियों के बारे में हमें पता होना चाहिए बालक को हमें सिखाने के लिए। ठीक है, व्यक्तिगत भिन्नता का सिद्धांत कहते हैं। क्रम का सिद्धांत यह पूछा गया CTET में, काफ़ी बार पूछा गया। कहते हैं क्रम का सिद्धांत क्या होता है, सुनिएगा। कहते हैं भाषा शिक्षण का मुख्य उद्देश्य छात्रों को भाषा के सभी कौशलों में निपुण करना होना चाहिए, जैसे कि वचन कौशल, श्रवण कौशल, पठन कौशल और लेखन कौशल। इन सभी कौशलों का समुचित ध्यान रखना चाहिए। अगर आपसे देखिए थ्योरी मत पढ़िएगा, मैं समझा रहा हूँ उसको सुने पहले। कहते हैं क्रम का सिद्धांत, अगर बालक में कहते हैं भाषा का विकास कैसे होता है, आप कहेंगे भैया एक क्रम में होता है। तो बालक में भाषा का विकास एक क्रम में होता है और वह क्रम क्या होता है, कहते हैं सबसे पहले बालक सुनना सीखता है, फिर बोलना, फिर पढ़ना और फिर लिखना। इसी चीज़ को हम कहते क्या हैं, कोई कोई जो बालक होंगे वह इन्हें इस प्रकार से याद किया, कहते हैं एल एस आर और डब्लू, यानी कि लिसन, स्पीकिंग, रीडिंग और राइटिंग, एल एस आर डब्ल्यू। लेकिन कुछ बालकों ने इसे एस बी पी एल की सहायता से याद किया है, कुछ तो इसे हिंदी में याद करते हैं सुबोपल्ली के नाम से। जैसे भी आप याद कर पाएँ बस याद करिएगा। एक क्रम यह बार बार पूछा जाता है, 2019 के CTET में पूछा गया क्वेश्चन है, बालक बालक के भाषा का जो क्रम होता है सीखने का वह क्या है, तो कहेंगे भैया एल एस आर डब्ल्यू। अब देखिए क्रम का सिद्धांत इतना आवश्यक है कि आप जो बालक भाषा का विकास होता है, किसी भी चीज़ का विकास होता है, एक क्रम में होता है। आप उस क्रम में किसी चीज़ को स्किप नहीं कर सकते, उस क्रम में आप किसी भी चीज़ को हटा नहीं सकते। जैसे कि आप सबसे पहले बालक इसमें एल को सीखेगा, फिर सीधे आर को नहीं सीख सकता, क्योंकि उसके लिए उसे एस से होके गुजरना ही पड़ेगा। एक और तरीका है, समझिएगा, अगर बालक यहाँ पे चलने, जब चलने का विकास कैसे होता है, तो बालक यहाँ पे सबसे पहले बैठना सीखता है, फिर घुटने के बल चलना सीखता है, फिर वह हल्का हल्का चलता है और फिर दौड़ना सीखता है। तो भैया सीधे बालक यहाँ से दौड़ना नहीं सीख सकता, तो यह भी एक दौड़ने का क्रम है जिस प्रकार से वह दौड़ना सीखता है। ठीक है, याद रखिए। तो यहाँ से क्वेश्चन बनता है, अगर पूछा जाता है तो क्वेश्चन सिर्फ इतना बनेगा कि बताइए बालक में भाषा का विकास कैसे होता है। आप कहेंगे एल एस आर डब्ल्यू, यानी कि बालक सबसे पहले सुनना सीखेगा, फिर बोलना सीखेगा, फिर पढ़ना सीखेगा और फिर लिखना सीखेगा। ठीक है, याद रखिएगा। क्लास को समझने में अगर कोई परेशानी है तो आप कमेंट करके अवश्य बताएं। देखिए अनुकरण का सिद्धांत, अनुकरण यह बेहद ही महत्वपूर्ण है। यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है कि बताइए कि बालक में नैतिकता का विकास कैसे होता है। तो आप कहेंगे भैया कि अनुकरण का सिद्धांत वह होता है कि बालक में नैतिकता के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण सिद्धांत है। कहते हैं अगर आपने बालक में नैतिकता का विकास करना है तो वह जो आपके शिक्षक होगा, आप खुद एक शिक्षक हैं, आप जो शिक्षक हैं आप बच्चों के सामने एक आदर्श व्यवहार प्रस्तुत करेंगे और बच्चे आपके उस आदर्श व्यवहार का अनुकरण करके ही अपने अंदर नैतिकता का विकास करेंगे। तो बच्चे अनुकरण के द्वारा जल्दी सीखते हैं। याद रखिए कैसे कहते हैं, बच्चे अनुकरण के द्वारा जल्दी सीखते हैं। बच्चे अपने शिक्षक के बोलने, लिखने, स्वर, गति आदि के अनुकरण करके वैसे ही सीखते, सीखने का प्रयत्न करते हैं। अतः शिक्षकों को स्वयं अपनी उच्चारण, बोली, बोलने की गति, लेखन में शुद्धता आदि प्रकार सही प्रकार से करनी चाहिए, जिसमें बालक में अनुकरण का विकास सही तरीके से हो सके। कहते हैं इससे क्वेश्चन बनता है, कहते हैं बालक के जो नैतिकता का विकास होता है वह अनुकरण की सहायता से ही होता है। बालक अनुकरण के माध्यम से अपने आप में नैतिकता का विकास करता है। बालक भाषा का जो विकास करता है वह भी अनुकरण की सहायता से करता है। अगर वह किसी चीज़ को गलत सुनता है तो वह उसका उच्चारण भी गलत करेगा। याद रखिएगा, अनुकरण का सिद्धांत समझ में आया तो बताइएगा। ठीक है, अब देखिए शिक्षण सूत्रों के ऊपर ध्यान देते हैं। शिक्षण के सूत्र कहते हैं भाषा शिक्षण के कुछ सूत्र हैं। शिक्षक को भाषा शिक्षण के दौरान इन सूत्रों को ध्यान में रखते हुए शिक्षण कार्य कराना चाहिए। इससे छात्रों में सीखने में बहुत आसानी होती है। यह जो शिक्षण सूत्र हैं इनको याद रखिएगा। अभी तो हमने कुछ शिक्षण सूत्र लिए हैं, लेकिन आगे हम एक विस्तार से इनके ऊपर एक क्लास लेके आएंगे शिक्षण सूत्रों के ऊपर अलग से, समझिएगा। सबसे पहले आप बालक को अगर पठन कौशल आप कुछ भी चीज़ करा रहे हैं, सबसे पहले हमें सरल चीज़ों से बालक को अवगत कराना चाहिए, फिर कठिन की ओर ले जाएं, ठीक है। वही चीज़ हमें ज्ञात बालक को सबसे पहले बतानी चाहिए, जो बालक को जो चीज़ पहले से ज्ञात है, अगर हम बालक को कोई भी चीज़ पहले से ज्ञात उसके प्रति हम बताएंगे तो बालक में आएगी रुचि, फिर हम उस ज्ञात से अज्ञात की ओर ले जाएंगे, वही चीज़ मूर्त से अमूर्त करती है, वही सूच स्थूल से सूक्ष्म करती है और विश्लेषण से संश्लेषण करती है। यानी कि सरल से कठिन की ओर, ज्ञात से अज्ञात की ओर, कहते हैं मूर्त से अमूर्त की ओर और विश्लेषण से संश्लेषण की ओर, ठीक है। याद रखिएगा, यह प्रमुख शिक्षण सूत्र है, जहां से क्वेश्चन बार बार बनता है, ये महत्वपूर्ण शिक्षण सूत्र है, याद रखिएगा। क्वेश्चन आपसे एक बार सुपर टेट में पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन शिक्षण सूत्र है? कहते हैं सरल से कठिन की ओर, ज्ञात से अज्ञात की ओर, मूर्त से अमूर्त की ओर, स्थूल से सूक्ष्म की ओर और विश्लेषण से संश्लेषण की ओर, ठीक है। अब देखिए बाल केंद्रितता का जो सिद्धांत है वह क्या कहता है, कहते हैं जो जितनी भी शिक्षण प्रक्रिया होगी, जितने शिक्षक के द्वारा जितना भी शिक्षण कार्य कराया जाएगा, उसका प्रमुख बिंदु, इसका केंद्र बिंदु होगा बालक। जब बालक केंद्र बिंदु होगा तो संपूर्ण शिक्षण प्रक्रिया, संपूर्ण शिक्षण का जो कार्य होगा वह बालक की क्षमता के अनुसार होगा। और क्षमता का पता होना चाहिए, बालक का स्तर क्या है, बालक की आवश्यकता क्या है, बालक में किस चीज़ में रुचि है, उसके अनुसार होना चाहिए। अगर बालक केंद्र होगा, कहते हैं, तो बालक सीखने में, बालक को मैं सिखाने में बहुत आसानी होगी और बालक क्रियाशील भी रहेगा। जब बालक क्रियाशील रहेगा तो सीखेगा बड़ी आसानी से। कहते हैं बाल केंद्रित शिक्षा बेहद ही महत्वपूर्ण है और इसी के ऊपर आपका पूरा टिका हुआ है CTET, याद रखिएगा, इसी के ऊपर पूरा टिका हुआ है आपका CTET. यदि आपको क्लास पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और हाँ, बेल आइकन को दबाना ना भूलें। जय हिंद।